बिहार में जो जातीय जनगणना चल रही थी, जिसका नाम बिहार सरकार ने दिया था जाति आधारित गणना, उसको लेके कई लोग और संगठन हाई कोर्ट का रुख किए थे उसके खिलाफ कि जातीय जनगणना नहीं होना चाहिए। तो इस पर हाई कोर्ट ने पहले अंतरिम जो फैसला दिया था उसमें ये कहा था कि जातीय जनगणना नहीं करा सकती है बिहार सरकार, अभी रोक लगा दी गई थी। उसके बाद ये भी कहा गया था कि जो जातीय जनगणना में जो डाटा है उसको सार्वजनिक नहीं कर सकती है बिहार सरकार, ना कहीं इस्तेमाल कर सकती है। तो अब अंतिम फैसला जो आया है उसमें याचिकाकर्ता जो जितनी भी याचिकाएं थी खारिज कर दिया गया है और बिहार सरकार को ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है कि अब जातीय जनगणना बिहार में कराई जा सकती है। इस पर बात करेंगे पटना हाईकोर्ट के जाने माने वकील शिवनंदन भारती जी से। क्या कुछ हुआ पटना हाईकोर्ट में आज जातीय जनगणना को लेकर, क्योंकि पिछले पांच दिनों से लगातार इस पे चल रही थी।
देखिए जातीय देखिए बहुत लंबी डिटेल सुनवाई हुई और ऑर्डर का जो कॉपी था वो भी काफ़ी मोटा मोटा था। तो ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने अभी बहुत संक्षिप्त में कहा कि पिटीशन को हम डिसमिस कर रहे हैं और उन्होंने पिटीशन को डिसमिस कर दिया। एक लाइन में उनके जो आज माने आज उन्होंने ऑर्डर पास करके उन्होंने बताया। अब डिटेल ऑर्डर लोग देखेंगे तो समझेंगे क्या है, लेकिन उसके परिणाम ये कि डिसमिस, और डिसमिस यदि हो गया तो उसका मायने ये निकाला जा सकता है कि आज के डेट में जो सरकार है बिहार सरकार, वो स्वतंत्र हैं। अभी वो चाहेंगे तो जाति आधारित गणना जो करवा रहे थे वो कंटिन्यू कर सकते हैं, या जितने डाटा अभी तक इन इन्होंने ले, ले आया था, अस्सी प्रतिशत कहा जा रहा था कि काउंटर में भी आया था कि कार्य पूरे हो चुके हैं, तो जितना हो गया उसको भी वो चाहे तो पब्लिश करा सकते हैं। तो ये सब तमाम तरह की चीज़ है।
अब तो समय मिल गया है, अब सुप्रीम कोर्ट में जाने की बारी आ रही है,
देखिए ये टेक्निकल बात आप समझिए, यदि सरकार चाहे, सरकार के पास एक ऑप्शन है कि ये अभी पेटिशनर बहुत सारे लोग हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे तो वहाँ पर फिर कोई ऑर्डर तो सुप्रीम कोर्ट में ऐसे नहीं जाया जाता। सुप्रीम कोर्ट के लिए ये जो ऑर्डर है यहाँ का <clears throat> इसकी सर्टिफाइड कॉपी निकाली जाएगी, तो उस फिर वहाँ पर लिस्ट होगा, बहुत सारी प्रक्रिया है, तो इसमें मिनिमम आठ से दस दिन का वक्त लगेगा। तो आज के परिस्थिति को देख के बिहार सरकार इस परिस्थिति का लाभ उठा सकती है। यदि कोई संकट के बादल नहीं आए, वो चाहते उनका मंसूबा सही है कि नहीं, जातीय आधारित गणना का पब्लिकेशन हो जाना चाहिए, तो इनको प्रतीक्षा करने की जरूरत नहीं। वो चाहे तो आज सबसे पहले तो इनको ये होना चाहिए कि भाई अस्सी प्रतिशत जितनी गणना हो गई उसको वो पब्लिश कर दें, तो ये उनका उद्देश्य पूरा हो जाएगा।
कर सकती है बिहार।
या दूसरी बात वो ये कर सकते हैं कि वो अभी इस बीच में जब तक कि वो सुप्रीम कोर्ट में पेटिशनर को एक अपॉर्चुनिटी है कि वो चाहे तो जा सकते हैं, तो वो जब तक जाने का अपना वो तैयारी करेंगे उस उतना बीच में संपूर्ण गणना को वो करवा के वो पब्लिश कर।
तो अभी सरकार इमीडिएट ये कर सकती है कि जितने भी लोग इसमें लगे थे टीचर्स, उसको तुरंत इसी काम में पुनः लगा के दस दिन के अंदर, क्योंकि अब दस दिन का पाँच दिन का काम बाकी था,
तो वो अब सरकार के देखिए, अब ये जितने डाटा संग्रह हो गए थे वो सारा चीज़ का ये संग्रह हो ही गया है, तो जितना पार्ट आपने कर दिया है गणना, उसको आप पब्लिश कर दीजिए ताकि कोई संकट के बादल नहीं रहे।
हम्म। हाँ, जिला वाइज किया जा सकता है, कुछ कुछ जिला में तो।
वो किया जा सकता है नहीं, इनके पास डाटा जिला वाइज नहीं पूरे राज्य का आ गया है, और जितने रेस्ट ऑफ द चीज रह जाएंगे वो बाद में रिवाइज कर देंगे कि ये है, ताकि ये लोगों के मन में जो एक उत्सुकता है कि आखिर जाति आधारित गणना जो की जा रही है, इतने राज्य सरकार के पैसे भी खर्च हो चुके थे, तो उसका जो रिजल्ट है वो जानने के लिए जो लोगों में उत्सुकता है, तो वो चाहे यदि राजनीतिक कारण नहीं हो, कभी-कभी क्या होता है कि वो सरकार भी अपना कर दी, फिर देखिए कि नहीं हुआ तो बंद हो गया, तो अपनी वो बातें को राजनीतिक कारणों से छोड़ देते हैं।
हाँ। हाँ,
तो अभी यहाँ पर स्पष्ट है कि यदि राज्य सरकार चाहती है कि जाति आधारित गणना कराने के बाद उसका एक डाटा लोगों के बीच में आ जाना चाहिए, तो अभी इनके ऊपर आज के परिस्थिति में कोई रोक नहीं है, वो चाहें तो वो उसको जितना डाटा इनके पास है उसको पब्लिश करवा सकते हैं।
करवा।
हाँ
और कोई नई जानकारी आएगी तो हम आपके पास आएंगे इसको लेके।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
तो बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। तो शिवनंदन भारती जी थे, इन्होंने बताया कि सरकार अभी चाहे तो जातीय जनगणना की रिपोर्ट सार्वजनिक कर सकती है, जितना है उतना ही 80 परसेंट, और अभी तुरंत कल से चाहे तो बिहार सरकार इसको आगे बढ़ा सकती है, बाकी 20 परसेंट जो काम बचा है उसको पूरा करके 100 परसेंट जो पूरा हो जाए काम तो जातीय जनगणना को पब्लिश किया जा सकता है। अगर ऐसा हुआ तो बिहार एक पहला ऐसा राज्य होगा जो जातीय जनगणना करा के उसको पब्लिश करेगी सार्वजनिक तौर पर। तो आपकी क्या राय है इस पर बताइए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं पेज को लाइक फॉलो नहीं किए कर लीजिए, यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं है घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।